C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। Poornank. पृष्ठ दस। एक दशमलव चार। Poornankon ka Gunan. हम Poornankon ke Yog एवं व्यवकलन कर सकते हैं। आइए अब सीखें कि पूर्णांकों को कैसे गुणा किया जाता है। एक दशमलव चार दशमलव एक। एक धनात्मक और एक ऋणात्मक Poornank का गुणन। हम जानते हैं कि पूर्ण संख्याओं का गुणन बार-बार योग है। उदाहरणतः पाँच जमा पाँच जमा पाँच बराबर तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह है। क्या आप Poornankon ke Yog को भी इसी प्रकार निरूपित कर सकते हैं? निम्नलिखित Sankhya रेखा से हम पाते हैं कि माइनस पाँच जमा माइनस पाँच जमा माइनस पाँच बराबर माइनस पंद्रह है। यहाँ एक Sankhya रेखा दी गई है जिस पर यह क्रम दिखाया गया है, परंतु इसे हम निम्नलिखित रूप में भी लिख सकते हैं। माइनस पाँच जमा माइनस पाँच जमा माइनस पाँच बराबर तीन गुणा माइनस पाँच, इसलिए तीन गुणा माइनस पाँच बराबर माइनस पंद्रह है। प्रयास कीजिए। Sankhya रेखा का उपयोग करते हुए ज्ञात कीजिए चार गुणा माइनस साठ, आठ गुणा माइनस दो, तीन गुणा माइनस सात, दस गुणा माइनस एक। पृष्ठ ग्यारह। इसी प्रकार माइनस चार जमा माइनस चार जमा माइनस चार जमा माइनस चार जमा माइनस चार बराबर पाँच गुणा माइनस चार बराबर माइनस बीस। ये Sankhya रेखा पर यहाँ दर्शाया गया है। और माइनस तीन जमा माइनस तीन जमा माइनस तीन जमा माइनस तीन बराबर डैश बराबर डैश। साथ ही माइनस सात जमा माइनस सात जमा माइनस सात बराबर डैश बराबर डैश। आइए देखें कि Sankhya रेखा का उपयोग किए बिना एक धनात्मक Poornank एवं एक ऋणात्मक Poornank का गुणनफल कैसे ज्ञात किया जाए। आइए एक अन्य प्रकार से तीन गुणा माइनस पाँच ज्ञात करें। सर्वप्रथम तीन गुणा पाँच ज्ञात कीजिए और प्राप्त गुणनफल से पहले ऋण यानी माइनस का चिन्ह रखिए।
आप माइनस पंद्रह प्राप्त करते हैं, अर्थात माइनस पंद्रह प्राप्त करने के लिए हम माइनस कोष्ठकों में तीन गुणा पाँच प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार पाँच गुणा माइनस चार बराबर माइनस कोष्ठकों में पाँच गुणा चार बराबर माइनस बीस है। इसी प्रकार निम्नलिखित को ज्ञात कीजिए। चार गुणा माइनस आठ बराबर डैश बराबर डैश, छह गुणा माइनस पाँच बराबर डैश बराबर डैश, तीन गुणा माइनस सात बराबर डैश बराबर डैश, दो गुणा माइनस नौ बराबर डैश बराबर डैश। इस विधि का उपयोग करते हुए हम पाते हैं कि दस गुणा माइनस तैंतालीस बराबर डैश घटा कोष्ठकों में दस गुणा तैंतालीस बराबर माइनस चार सौ तीस। अभी तक हमने पूर्णांकों को धनात्मक Poornank गुणा ऋणात्मक Poornank के रूप में गुणा किया है। आइए अब इनको ऋणात्मक Poornank गुणा धनात्मक Poornank के रूप में गुणा करें। सर्वप्रथम हम माइनस तीन गुणा पाँच ज्ञात करते हैं। ये ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित पैटर्न को देखिए। हम पाते हैं तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह, दो गुणा पाँच बराबर दस बराबर पंद्रह घटा पाँच, एक गुणा पाँच बराबर पाँच बराबर दस घटा पाँच, शून्य गुणा पाँच बराबर शून्य बराबर पाँच घटा पाँच। इसलिए माइनस एक गुणा पाँच बराबर शून्य घटा पाँच बराबर माइनस पाँच, माइनस दो गुणा पाँच बराबर माइनस पाँच माइनस पाँच बराबर माइनस दस, माइनस तीन गुणा पाँच बराबर माइनस दस माइनस पाँच बराबर माइनस पंद्रह। हम पहले ही प्राप्त कर चुके हैं कि तीन गुणा माइनस पाँच बराबर माइनस पंद्रह, अतः हम पाते हैं कि माइनस तीन गुणा पाँच बराबर माइनस पंद्रह बराबर तीन गुणा माइनस पाँच। इस प्रकार के पैटर्नों का उपयोग करते हुए हम माइनस पाँच गुणा चार बराबर माइनस बीस बराबर पाँच गुणा माइनस चार भी प्राप्त करते हैं। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक, छह गुणा माइनस उन्नीस, दो, बारह गुणा माइनस बत्तीस, तीन, सात गुणा माइनस बाईस।
पृष्ठ बारह। पैटर्नों का उपयोग करते हुए माइनस चार गुणा आठ, माइनस तीन गुणा सात, माइनस छः गुणा पाँच और माइनस दो गुणा नौ ज्ञात कीजिए और जाँच कीजिए कि क्या माइनस चार गुणा आठ बराबर चार गुणा माइनस आठ, माइनस तीन गुणा सात बराबर तीन गुणा माइनस सात, माइनस छः गुणा पाँच बराबर छः गुणा माइनस पाँच और माइनस दो गुणा नौ बराबर दो गुणा माइनस नौ है। इसका उपयोग करते हुए हम माइनस तैंतीस गुणा पाँच बराबर तैंतीस गुणा माइनस पाँच बराबर माइनस एक सौ पैंसठ प्राप्त करते हैं। इस प्रकार हम पाते हैं कि एक धनात्मक Poornank और एक ऋणात्मक Poornank को गुणा करते समय हम उनको पूर्ण संख्याओं के रूप में गुणा करते हैं और गुणनफल से पहले ऋण चिन्ह यानी माइनस रख देते हैं। इस प्रकार हमें एक ऋणात्मक Poornank प्राप्त होता है। प्रयास कीजिए। एक, ज्ञात कीजिए ए पंद्रह गुणा माइनस सोलह, बी इक्कीस गुणा माइनस बत्तीस, सी माइनस बयालीस गुणा बारह, डी माइनस पचपन गुणा पंद्रह। दो, जाँच कीजिए कि क्या ए पच्चीस गुणा माइनस इक्कीस बराबर माइनस पच्चीस गुणा इक्कीस है, बी माइनस तेईस गुणा बीस बराबर तेईस गुणा माइनस बीस है। इस प्रकार के पाँच और उदाहरण लिखिए। व्यापक रूप में किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांकों के लिए हम कह सकते हैं कि a गुणा माइनस बी बराबर माइनस ए गुणा बी बराबर माइनस कोष्ठकों में a गुणा बी है। एक दशमलव चार दशमलव दो दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणन। क्या आप गुणनफल माइनस तीन गुणा माइनस दो ज्ञात कर सकते हैं? निम्नलिखित को देखिए। माइनस तीन गुणा चार बराबर माइनस बारह, माइनस तीन गुणा तीन बराबर माइनस नौ बराबर माइनस बारह घटा माइनस तीन, माइनस तीन गुणा दो बराबर माइनस छः बराबर माइनस नौ घटा माइनस तीन, माइनस तीन गुणा एक बराबर माइनस तीन बराबर माइनस छः घटा माइनस तीन, माइनस तीन गुणा शून्य बराबर शून्य बराबर माइनस तीन घटा माइनस तीन, माइनस तीन गुणा माइनस एक बराबर शून्य घटा माइनस तीन बराबर शून्य जमा तीन बराबर तीन, माइनस तीन गुणा माइनस दो बराबर तीन घटा माइनस तीन बराबर तीन जमा तीन बराबर छः। क्या आपको कोई पैटर्न दिखाई देता है? ध्यान दीजिए कि गुणनफल कैसे परिवर्तित हुए हैं।
पृष्ठ तेरह। इन प्रेक्षणों के आधार पर निम्नलिखित को पूरा कीजिए। माइनस तीन गुणा माइनस तीन बराबर डैश, माइनस तीन गुणा माइनस चार बराबर डैश। अब इन गुणनफलों को देखिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। माइनस चार गुणा चार बराबर माइनस सोलह, माइनस चार गुणा तीन बराबर माइनस बारह बराबर माइनस सोलह जमा चार, माइनस चार गुणा दो बराबर डैश बराबर माइनस बारह जमा चार, माइनस चार गुणा एक बराबर डैश, माइनस चार गुणा शून्य बराबर डैश, माइनस चार गुणा माइनस एक बराबर डैश, माइनस चार गुणा माइनस दो बराबर डैश, माइनस चार गुणा माइनस तीन बराबर डैश। इन पैटर्नों से हम देखते हैं कि माइनस तीन गुणा माइनस एक बराबर तीन बराबर तीन गुणा एक, माइनस तीन गुणा माइनस दो बराबर छः बराबर तीन गुणा दो, माइनस तीन गुणा माइनस तीन बराबर नौ बराबर तीन गुणा तीन और माइनस चार गुणा माइनस एक बराबर चार बराबर चार गुणा एक। इसलिए माइनस चार गुणा माइनस दो बराबर चार गुणा दो बराबर डैश, माइनस चार गुणा माइनस तीन बराबर डैश बराबर डैश। अतः इन गुणनफलों को देखते हुए हम कह सकते हैं कि दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल एक धनात्मक Poornank होता है। हम दो ऋणात्मक पूर्णांकों को पूर्ण संख्याओं के रूप में गुणा करते हैं और गुणनफल से पहले धनात्मक चिन्ह यानी प्लस का चिन्ह रख देते हैं। इस प्रकार हम पाते हैं कि माइनस दस गुणा माइनस बारह बराबर प्लस एक सौ बीस बराबर एक सौ बीस है। इसी प्रकार माइनस पंद्रह गुणा माइनस छह बराबर प्लस नब्बे बराबर नब्बे है। व्यापक रूप में किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांकों a एवं b के लिए माइनस ए गुणा माइनस बी बराबर ए गुणा बी। प्रयास कीजिए। एक, माइनस पाँच गुणा चार से शुरू करते हुए माइनस पाँच गुणा माइनस छः ज्ञात कीजिए। दो, माइनस छः गुणा तीन से शुरू करते हुए माइनस छः गुणा माइनस सात ज्ञात कीजिए।
प्रयास कीजिए। ज्ञात कीजिए माइनस इकतीस गुणा माइनस सौ, माइनस पच्चीस गुणा माइनस बहत्तर, माइनस तिरासी गुणा माइनस अट्ठाईस। खेल एक। एक एक ऐसा बोर्ड लीजिए जिस पर माइनस एक सौ चार से एक सौ चार तक के Poornank अंकित हों, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। दो, एक थैले में दो नीले पासे और दो लाल पासे लीजिए। नीले पासों पर अंकित बिंदुओं की संख्या धनात्मक पूर्णांकों को दर्शाती है और लाल पासों पर अंकित बिंदुओं की संख्या ऋणात्मक पूर्णांकों को दर्शाती है। तीन, प्रत्येक खिलाड़ी अपने काउंटर को शून्य पर रखेगा। चार, प्रत्येक खिलाड़ी थैले में से एक साथ दो पासे निकालेगा और उनको फेंकेगा। पृष्ठ चौदह। यहाँ एक सारणी दी गई है जिस पर माइनस एक सौ चार से एक सौ चार तक के Poornank अंकित हैं। पाँच, पासों को फेंकने के बाद खिलाड़ी को प्रत्येक बार प्राप्त पासों पर अंकित संख्याओं को गुणा करना है। छह, यदि गुणनफल एक धनात्मक Poornank है तो खिलाड़ी अपने काउंटर को 104 की ओर खिसकाएगा और यदि गुणनफल एक ऋणात्मक Poornank है तो वह अपने काउंटर को माइनस एक सौ चार की ओर खिसकाएगा। सात, जो खिलाड़ी पहले माइनस एक सौ चार या एक सौ चार पर पहुंचता है विजेता कहलाएगा। पृष्ठ पंद्रह है। एक दशमलव चार दशमलव तीन। तीन अथवा अधिक ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल। यूलर सबसे पहले गणितज्ञ थे जिन्होंने अपनी पुस्तक एंकिटुंग ज़ुर एल्जेब्रा 1770 में यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि माइनस एक गुणा माइनस एक बराबर एक होता है। हमने देखा कि दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल एक धनात्मक Poornank होता है। तीन ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल क्या होगा? चार ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल क्या होगा? आइए निम्नलिखित उदाहरणों को देखते हैं। ए माइनस चार गुणा माइनस तीन बराबर बारह, बी माइनस चार गुणा माइनस तीन गुणा माइनस दो बराबर कोष्ठकों में माइनस चार गुणा माइनस तीन गुणा माइनस दो बराबर बारह गुणा माइनस दो बराबर माइनस चौबीस। सी माइनस चार गुणा माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा माइनस एक बराबर कोष्ठकों में माइनस चार गुणा माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा माइनस एक बराबर माइनस चौबीस गुणा माइनस एक बराबर चौबीस।
डी माइनस पाँच गुणा कोष्ठकों में माइनस चार गुणा माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा माइनस एक बराबर माइनस पाँच गुणा चौबीस बराबर माइनस एक सौ बीस। उपर्युक्त उदाहरणों से हम देखते हैं कि ए दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल एक धनात्मक Poornank है। बी तीन ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल एक ऋणात्मक Poornank है। सी चार ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल एक धनात्मक Poornank है। डी पाँच ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल क्या है? छह ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल क्या होगा? इसके अतिरिक्त हम ये भी देखते हैं कि उपर्युक्त ए और सी में गुणा किए गए पूर्णांकों की संख्या सम है, यानी क्रमशः दो और चार, और ए एवं सी में प्राप्त गुणनफल धनात्मक Poornank हैं। बी एवं डी में गुणा किए गए ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या विषम है और बी एवं डी में प्राप्त गुणनफल ऋणात्मक Poornank हैं। इस प्रकार हम पाते हैं कि गुणा किए जाने वाले ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या यदि सम है तो गुणनफल धनात्मक है और यदि गुणा किए जाने वाले ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या विषम है तो गुणनफल एक ऋणात्मक Poornank है। प्रत्येक प्रकार के पाँच और उदाहरण देकर इस कथन की पुष्टि कीजिए। एक विशेष स्थिति। निम्नलिखित कथनों एवं परिणामी गुणनफलों पर विचार कीजिए। माइनस एक गुणा माइनस एक बराबर प्लस एक। माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक बराबर माइनस एक। माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक बराबर प्लस एक। माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक गुणा माइनस एक बराबर माइनस एक। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि Poornank माइनस एक को सम संख्या बार गुणा किया जाता है तो गुणनफल प्लस एक है, और यदि Poornank माइनस एक को विषम संख्या बार गुणा किया जाता है तो गुणनफल माइनस एक है। आप ऊपर दिए गए कथन में माइनस एक के युग्म बनाकर इसकी जाँच कर सकते हैं। पूर्णांकों का गुणनफल ज्ञात करने में यह बहुत उपयोगी है।
सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, गुणनफल माइनस नौ गुणा माइनस पाँच गुणा माइनस छः गुणा माइनस तीन धनात्मक है, जबकि गुणनफल माइनस नौ गुणा माइनस पाँच गुणा छः गुणा माइनस तीन ऋणात्मक है। क्यों? दो, गुणनफल का चिन्ह क्या होगा यदि हम निम्नलिखित को एक साथ गुणा करते हैं? ए, आठ ऋणात्मक Poornank एवं तीन धनात्मक Poornank. बी, पाँच ऋणात्मक Poornank और चार धनात्मक Poornank. पृष्ठ सोलह। सी, माइनस एक को बारह बार। डी, माइनस एक को दो एम बार, जहाँ एम एक प्राकृत Sankhya है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.